Welcome all of you. इस वीडियो में फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास के चैप्टर नंबर 25 स्पाइसी राइडल्स चटपटी पहेलियाँ में मसालों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आपने अपने घर में खाना पकता हुआ ज़रूर देखा होगा। जब आपके घर की किचन में खाना बनाया जाता होगा तो बहुत अच्छी सी खुशबू किचन से आती होगी। मसाले जहाँ भोजन को स्वादिष्ट बनाते हैं, वहीं वो हमारे स्वास्थ्य को भी अच्छा रखने में मदद करते हैं। मसालों के बारे में और जानकारी प्राप्त करने के लिए आप अपनी बुक का पेज नंबर 199 ओपन करें या फिर इस पेज को अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। स्पाइसी राइडल्स चटपटी पहेलियाँ। I can be powdered fine to make food hot and spicy. If too much of me is added, I make you gasp. See see. Your eyes and nose begin to water and you cry. Think and tell me, who am I? Tell me quickly, who am I? कूटी जाती पीसी जाती, भोजन तीखा खूब बनाती, खाने में जो ज़्यादा डल गई तो फिर मुंह से निकले सीसी, आंख नाक से निकले पानी, याद दिला दूं सबको नानी। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो आप समझ गए होंगे ये क्या है, रेड चिल्ली, लाल मिर्च। यदि सब्जी में ज़्यादा मिर्च हो जाए तो फिर मुंह से सी सी की आवाज़ निकलती है और आंखों से पानी भी निकलता है। Grind me and powder me to make your food look yellow. I am mixed in oil by granny and apply to wounds quickly. I heal all wounds big and small. That is why I am loved by all. Think and tell me, who am I? Tell me quickly, who am I? कूटी जाती पीसी जाती, खाने में पीला रंग लाती, तेल में मुझे मिलाकर दादी चोट लगे तो झट से लगाती। सबकी चोट को ठीक करती, इसलिए मैं सबको भाती। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। बच्चों, जो सब्जी आप खाते हैं उसको पीला रंग कहाँ से मिलता है आपको पता है। टर्मरिक या हल्दी सब्जी को पीला रंग देती है।
हल्दी का प्रयोग जहाँ सब्जी में किया जाता है, वहीं ये हमारे जख्मों के ऊपर भी लगाई जाती है। इसका लेप हमारे जख्मों को जल्दी से ठीक कर देता है। Small and round like a pearl. I am black when I am whole. I can be powdered, coarse or fine. A sharp and spicy taste in mine. Whether it is salty or sweet, I am added as a special treat. Think and tell me, who am I? Tell me quickly, who am I? काले काले मोती जैसी छोटी सी पर गोल हूँ, बारीक पीसी व दरदरी में मैं तीखे स्वाद वाली हूँ। मीठे और नमकीन में मैं दोनों में ही डाली जाती हूँ। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। बच्चों, क्या आपको कुछ आइडिया हुआ ये क्या होगा? ये ब्लैक पेपर, काली मिर्च। इसका स्वाद भी तीखा होता है। इसे मीठे और नमकीन दोनों में यूज़ किया जा सकता है। I am a small and skinny chap. Sometimes I am brown and sometime black. Added to hot oil and ghee, I spread my fragrance all around me when I am roasted. Curd and jaljeera are favorite to me. Think and tell me, who am I? Tell me quickly, who am I? मैं पतला सा पर छोटा हूँ, भूरा भी हूँ और काला भी हूँ। गरम घी और तेल में मैं खुशबू फैलाता हूँ। दही और जलजीरे में भून कर डाला जाता हूँ। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो क्या आप कुछ जान पाए क्या होगा ये? ये है कमिन या जीरा। जीरा भूरे या काले दोनों रंगों में होता है और इसकी खुशबू बहुत होती है। I look like jeera, though green am I. To make your stomach healthy I always try. Eat me always after your meal. I refresh your mouth, you surely feel. हरे रंग की जीरे जैसी ठीक हाजमा रखती, खाने के बाद मुझे खाते मैं मुंह का स्वाद बढ़ाती। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। आपने भी इसे खाना खाने के बाद खाया होगा। क्या हो सकता है ये? ये है फेनल या सौंफ। सौंफ मुंह के स्वाद को बदल देती है। I look like a nail, what a word am I?
Chocolate brown colour and a strong smell have I. When your toothache makes you shout, I soothe the pain in your mouth. Think and tell me, who am I? Tell me quickly, who am I? कील जैसी दिखती हूँ पर मैं एक कली हूँ। चॉकलेटी भूरे रंग की तेज खुशबू वाली हूँ। जब दर्द होता दांत में तब मुझे रखते दांत में। सोचो सोचो कौन हूँ मैं, जल्दी बोलो कौन हूँ मैं। तो ऐसी क्या चीज़ हो सकती है, क्या आप जान पाए? ये है लौंग। तो अभी आपने कुछ मसालों की पहेलियों के बारे में जाना। Now try and make your own riddles about two other spices. किन्हीं दो मसालों के लिए पहेलियाँ बनाओ और अपनी क्लास में पूछो। Draw pictures of the two spices in your notebook and write their names. उन मसालों के चित्र बनाकर नाम भी लिखो। आप किन्हीं दो मसालों के लिए पहेलियाँ बनाने की कोशिश करें और उनका सुंदर सा चित्र बनाकर अपने टीचर को सेंड करें। Find out which spices are used in your house for cooking. Make a list and look at your friends list too. पता करो तुम्हारे घर में खाने में कौन-कौन से मसाले काम में लाए जाते हैं, उनकी सूची बनाओ। अपने साथियों की सूची भी देखो। इस लिस्ट को तैयार करने के लिए आप अपने पेरेंट्स की हेल्प ले सकते हैं। उनसे पूछ सकते हैं कि जब घर में दाल बनाई जाती है तो दाल में कौन-कौन से मसाले डाले जाते हैं। क्या दाल में टर्मरिक या हल्दी डाली जाती है, रेड चिल्ली का प्रयोग किया जाता है या फिर ब्लैक पेपर का, क्या उसमें जीरा भी डाला जाता है। ऐसे ही जब आपके घर में पिकल या अचार बनाया जाता होगा तब कौन-कौन से मसालों का प्रयोग किया जाता है। आप इस तरह से मसालों के बारे में जानकारी प्राप्त करके एक लिस्ट बना सकते हैं और इस लिस्ट को अपने अड़ोस पड़ोस में रहने वाले किसी बच्चे के साथ कंपेयर करके देखना। आपने अभी तक जाना कि रेड चिल्ली या लाल मिर्ची खाने को तीखा बनाती है और यदि ये ज़्यादा डल जाती है तो मुंह से सी सी की आवाज़ आती है और नाक और आंखों से पानी बहने लगता है। टर्मरिक या हल्दी हमारे भोजन को पीला बनाती है और साथ ही जख्म या इंजरी होने पर उस पर लगाई जाती है। ब्लैक पेपर या काली मिर्च मीठे या नमकीन दोनों में डाली जाती है। कमीन या जीरा ब्लैक और ब्राउन दोनों रंगों का होता है और इसे देही में ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। खाने के बाद फेनल या सौंफ का भी प्रयोग किया जाता है। इस वीडियो में इतना ही। आगे की जानकारी अगली वीडियो में दी जाएगी। Thanks.